नमस्कार, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों UPSSSC PET 2021 के लिए हम Current Affairs की जो टॉपिक वाइज सीरीज शुरू किए हुए हैं, उसमें आज हम एक और मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक ऐड करेंगे। इस टॉपिक का नाम है भारत सरकार की प्रमुख रिपोर्ट, यानी कि भारत सरकार के द्वारा वर्ष 2020 और 21 में जितनी भी इम्पॉर्टेंट रिपोर्ट प्रकाशित की गई हैं, उन रिपोर्टों के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा जितनी भी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट प्रकाशित की जाती हैं, उनकी जो है एग्जाम में पूछे जाने की संभावना बहुत ही ज़्यादा होती है। तो लगभग पाँच या छः रिपोर्ट हैं जो एग्जाम में आपसे पूछी जा सकती है, जिनके पूछे जाने की संभावनाएं ज़्यादा होती हैं, उनको हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला इंपॉर्टेंट आपका है सतत विकास लक्ष्य सूचकांक 2020-21, इसके बारे में हम बात करेंगे। Sustainable development goals India index 2020 and 21। तो आप इसे याद रखिएगा, इसको जो है जून 2021 में प्रकाशित किया गया था। आप ध्यान दीजिएगा, जून 2021 में इसको प्रकाशित किया गया था। किसके द्वारा? तो नीति आयोग के द्वारा जो है जून 2021 में इसको प्रकाशित किया गया। यह जो है यूनाइटेड नेशन यानी कि संयुक्त राष्ट्र के जो सत्रह और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं, उनकी जो है जो है उन, उनके डेवलपमेंट गोल को प्राप्त करने में कौन सा राज्य कितना अच्छा प्रदर्शन कर रहा है, उनकी जो है सूचना इस इंडेक्स में होती है। यानी कि जो 17 गोल्स सस्टेनेबल गोल्स निर्धारित किए गए हैं प्राप्त करने के लिए यूनाइटेड नेशंस के द्वारा, तो इन 17 गोल्स को प्राप्त करने में कौन-कौन से भारतीय राज्य अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, उन्हीं का जो है आंकड़ा इस इंडेक्स में दिया जाता है भारत सरकार के द्वारा। तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। तथा इस इंडेक्स में पहले स्थान पर इस बार है केरला, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। जो sustainable development goals India index है, इसमें पहले स्थान पे आपको मिलेगा केरल, उसके बाद दूसरे स्थान पे है हिमाचल प्रदेश और तमिलनाडु संयुक्त रूप से, इसके बाद तीसरे स्थान पे है आंध्र प्रदेश, गोवा, कर्नाटक और उत्तराखंड। तो रैंकिंग आपको याद रखनी है, पहले स्थान पे है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स इंडेक्स में और केरला, इसके बाद हिमाचल प्रदेश और तमिलनाडु सेकेंड स्थान पे है, थर्ड स्थान पे है आंध्र प्रदेश, गोवा, कर्नाटक और उत्तराखंड। तो आप इसे याद रखिएगा। वही अगर हम सबसे अंतिम स्थान की बात करें तो बिहार का इसमें सबसे अंतिम स्थान है और केंद्र शासित प्रदेशों में सबसे प्रथम पे है चंडीगढ़। तो आप इसे याद रखिएगा, केंद्र शासित प्रदेशों में सबसे लास्ट पर है चंडीगढ़। तो आप इसे याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट यह इंडेक्स है तथा आपसे एग्जाम में यह हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा। तथा केरल को फर्स्ट स्थान क्यों दिया गया? तो जो आपका यूनाइटेड नेशंस का जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स है उसमें एक स्थान है भूखमरी का, तो पूरे विश्व से भूखमरी को ख़त्म करने की बात करता है यूनाइटेड नेशंस। तो इस भूखमरी को ख़त्म करने में जो भारतीय राज्य है वह सबसे अच्छा कौन सा भारतीय राज्य परफॉर्मेंस कर रहा है, तो जो केरला है वह भुखमरी को कम करने में सबसे अच्छा प्रदर्शन कर रहा है वर्तमान में। तो आप इसे याद रखिएगा, आपसे एग्जाम में यह पूछा जा सकता है कि भुखमरी को कम करने के लिए सबसे अच्छा जो प्रदर्शन है वह कौन सा राज्य कर रहा है, तो केरल कर रहा है। तो इसे भी आप याद रखिएगा। वही तमिलनाडु में गरीबी बहुत कम है, यानी कि तमिलनाडु में गरीबी नहीं है, तो इसे भी आप याद रखिएगा। ये सभी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं यूनाइटेड नेशंस के, यानी कि गरीबी के मामले में, यानी कि गरीबी सबसे ज़्यादा कम किसमें है, तमिलनाडु में। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसके अलावा जो केरल है इसमें भुखमरी ना के बराबर है। इसके अलावा जो अच्छी गुणवत्ता वाली शिक्षा है वो उसमें भी केरल टॉप पे, यानी कि एजुकेशन के मामले में भी केरल टॉप पे है। तो इसे भी आप याद रखिएगा, ये सभी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं। इसके बाद अ, अगला इम्पोर्ट एक चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, एक इंडेक्स जारी किया जाता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स इंडेक्स, किसके द्वारा, तो एस डी आपका जो सतत विकास समाधान नेटवर्क है, आप याद रखिएगा, एक इंटरनेशनल इंडेक्स भी जारी किया जाता है सतत विकास समाधान नेटवर्क के द्वारा, समाधान नेटवर्क के द्वारा। तो ये पूरे विश्व की रैंकिंग करता है कि कौन सा देश सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स इंडेक्स में अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है। तो 2021 का जो लेटेस्ट का इंडेक्स जारी किया गया सस्टेनेबल और डेवलपमेंट गोल्स इंडेक्स सतत विकास समाधान नेटवर्क के द्वारा, इसमें जो भारत की रैंकिंग वो है, भारत की रैंकिंग 120वां स्थान भारत को दिया गया है और पहले स्थान पे आपका है फिनलैंड है। तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसके बाद अगला इंपॉर्टेंट जो रिपोर्ट है जो प्रकाशित की गई है भारत सरकार के द्वारा, वह कौन सी है, तो है भारत नवाचार सूचकांक 2.0 यानी कि इनोवेशन इंडेक्स भारत का, का जो 2.0 यानी कि दूसरा है, यह जारी किया गया नीति आयोग द्वारा इंस्टीट्यूट फॉर कॉम्पिटिटिवनेस के साथ मिलकर। इसमें बड़े राज्यों में सबसे फर्स्ट पे है कर्नाटक, सेकंड स्थान पे महाराष्ट्र और लास्ट पे तमिलनाडु और, और सबसे, अ, मतलब थर्ड पे तमिलनाडु और सबसे लास्ट में है बिहार। तो इसे आप याद देखिएगा, अगर हम भारत नवाचार सूचकांक 2.2 की मतलब 2.0 की बात करें कि दूसरा जो इस वर्ष जारी किया गया है भारत नवाचार सूचकांक, इसमें जो है अगर हम बड़े राज्यों की बात करें तो बड़े राज्यों में कर्नाटक फर्स्ट पे है, सेकंड पे महाराष्ट्र है और थर्ड पे तमिलनाडु है और बिहार का स्थान इसमें सबसे आखिरी है बड़े राज्यों में। और बड़े राज्यों में अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश का स्थान है नौवां, तो इसे आप याद रखिएगा। वहीं अगर हम पूर्वोत्तर व पहाड़ी राज्यों की बात करें तो पूर्वोत्तर व पहाड़ी राज्यों में हिमाचल प्रदेश प्रथम है, सेकंड पे उत्तराखंड आपको मिलेगा। इसके बाद अगर हम केंद्र शासित प्रदेश की बात करें तो केंद्र शासित प्रदेश में प्रथम स्थान पे आपको मिलेगा दिल्ली और सबसे लास्ट में आपको मिलेगा लक्षद्वीप, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। वहीं अगर हम ओवरऑल बात करें, यानी कि समग्र रूप से बात करें तो ओवरऑल यानी कि समग्र रूप से दिल्ली प्रथम स्थान पे है इस इनोवेशन इंडेक्स में, यानी कि पूरा ओवरऑल अगर हम बात करें बड़े राज्यों को मिलाकर, पूर्वोत्तर राज्यों को मिलाकर और केंद्र शासित प्रदेशों को मिलाकर, तो ओवरऑल अगर हम बात करें तो दिल्ली का प्रथम स्थान है, तो इसे भी आप याद रखिएगा। तथा ओवरऑल में लक्षद्वीप लास्ट पर है, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। तथा यह जो इंडेक्स है भारत नवाचार सूचकांक 2.0, यह कब प्रकाशित किया गया? तो जनवरी 2021 में, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। इसके बाद अगला इंपॉर्टेंट है नगर पालिका प्रदर्शन सूचकांक 2020, इसको मार्च 2021 में प्रकाशित किया गया। किसके द्वारा? तो आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा। अगर हम 10 लाख यानी कि 1 मिलियन से अधिक आबादी वाले शहरों की बात करें तो इसमें जो है आपको फर्स्ट रैंक मिलेगा इंदौर, जिसे आप ध्यान दीजिएगा 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में जो है इंदौर पहले स्थान पे है, सूरत दूसरे स्थान पे है और तीसरे स्थान पे भोपाल मिलेगा और सबसे अंतिम स्थान पे मिलेगा गुवाहाटी। यानी यहाँ पे 1 मिलियन यानी कि 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों की बात हो रही है। वही अगर हम 10 लाख यानी कि 1 मिलियन से कम आबादी वाले शहरों की बात करें तो इसमें पहले स्थान पे चंडीगढ़, दूसरे स्थान पे तिरुपति, तीसरे स्थान पे है गांधीनगर और सबसे खराब प्रदर्शन है शिलोंग का 10 लाख से कम आबादी वाले शहरों में। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं म्यूनिसिपल परफॉर्मेंस इंडेक्स 2020, इसमें और, और पहले स्थान पे 10 लाख से अधिक शहरों में है इंदौर है, फिर सूरत आपको मैंने बताया था और फिर भोपाल है। तो इसे आप ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये रैंकिंग जिस प्रकार से मैं आपको बता रहा हूँ उसी प्रकार से याद करनी है आपको, तथा इस, इस रैंकिंग को कौन प्रकाशित कर रहा है, कौन सा मंत्रालय प्रकाशित किया हुआ है, इसको भी आपको याद रखना पड़ेगा क्योंकि मंत्रालय से भी एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। इसके बाद अगला इंपॉर्टेंट है इंडेक्स है ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020, इसको मार्च 2021 में प्रकाशित किया गया। किसके द्वारा? तो आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा। वहीं अगर हम 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों की बात करें तो 10 लाख यानी कि 1 मिलियन से अधिक आबादी वाले शहरों में सबसे अच्छा शहर रहने योग्य है बेंगलुरु, सेकेंड स्थान पे पुणे है और तीसरे स्थान पे अहमदा अहमदाबाद है और सबसे खराब है श्रीनगर। यानी कि सबसे रहने योग्य शहरों में जिसकी आबादी 10 लाख से अधिक है उसमें सबसे खराब प्रदर्शन किया है श्रीनगर ने और सबसे अच्छा शहर रहने योग्य है आपका बेंगलोर, पुणे और अहमदाबाद। ये तीन इंपॉर्टेंट शहर हैं, टॉप थ्री शहर हैं जो सबसे अच्छे रहने योग्य है 10 लाख से अधिक आबादी वाले। वहीं अगर हम 10 लाख से कम आबादी वाले शहरों की बात करें तो इनमें सबसे टॉप पे है आपका शिमला है, सेकंड स्थान पे भुवनेश्वर है और थर्ड स्थान पे सिलवासा। यानी कि ये तीन शहर हैं रहने योग्य सबसे अच्छे अगर हम 10 लाख से कम आबादी वाले शहरों की बात करें। इसमें सबसे खराब पे आपको मिलेगा मुजफ्फरपुर, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा 10 लाख से कम आबादी वाले रहने योग्य शहरों में सबसे खराब पे आपको मिलेगा मुजफ्फरपुर। तो आप इसे याद रखिएगा, इसको जारी किया था आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय ने। इसके बाद अगला इंडेक्स है अनीमिया मुक्त भारत सूचकांक 2020-21, इसको जारी किया परिवार एवं स्वास्थ्य कल्याण मंत्रालय और यूनिसेफ और के द्वारा इसको जारी किया गया, यानी कि परिवार एवं परि, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय और यूनिसेफ की ये पहल है। इसमें जो है अनीमिया मुक्त भारत सूचकांक 2020-21 में मध्य प्रदेश टॉप पे है, यानी कि पहले स्थान पे है, उड़ीसा सेकंड रैंक पे है और हिमाचल प्रदेश थर्ड रैंक पे, यानी कि अनीमिया के मामले में सबसे सबसे अच्छा काम करने वाले राज्यों में मध्य प्रदेश पहले स्थान पे है, उड़ीसा सबसे अच्छा काम करने के मामले में दूसरे स्थान पे और हिमाचल प्रदेश अनीमिया के मामले में काम करने में तीसरे स्थान पे। जिसे आप याद रखिएगा, पूर्वोत्तर राज्यों में अरुणाचल प्रदेश प्रथम इसमें है और केंद्र शासित प्रदेशों में अंडमान निकोबार इसमें प्रथम स्थान पे है और उत्तर प्रदेश की रैंकिंग है बीसवीं। तो इसे भी आप याद रखिएगा, उत्तर प्रदेश की इसमें रैंक क्या है तो बीसवीं है। तथा यह किसकी पहल है तो परिवार एवं एवं स्वास्थ्य मतलब स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय और यूनिसेफ की पहल है यह अनीमिया मुक्त भारत सूचकांक 2020-21। तो ये रैंकिंग वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आपको याद रखना है। तथा एक इंडेक्स पिछले साल जारी किया गया था पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स। तो पब्लिक अफेयर्स जो इंडेक्स है यह अक्टूबर 2020 में जारी किया गया था, आप ध्यान दीजिएगा, इसको अक्टूबर 2020 में जारी किया गया था। तथा इस इंडेक्स में जो है आप याद देखिएगा, इस इंडेक्स में पहले स्थान पे कौन सा राज्य था तो केरल जो था। अगर लार्ज सिटी यानी कि बड़े राज्यों की बात करें तो बड़े राज्यों में केरल टॉप पे था, तमिलनाडु सेकंड पे, आंध्र प्रदेश थर्ड पे। अगर हम बड़े राज्यों में सबसे खराब प्रदर्शन वाले राज्य की बात करें तो यूपी का स्थान सबसे खराब था बड़े राज्यों में पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स में। तो इसे भी आप याद देखिएगा, बड़े राज्यों में पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स में यूपी का सबसे खराब स्थान था और केरल का सबसे अच्छा स्थान था, इसे आप याद रखिएगा। वहीं अगर हम छोटे राज्यों की बात करें तो छोटे राज्यों में गोवा पहले स्थान पे था और मेघालय दूसरे स्थान पे था और हिमाचल प्रदेश तीसरे स्थान पे था। और छोटे राज्यों में सबसे खराब अगर हम राज्य की बात करें तो मणिपुर का सबसे खराब प्रदर्शन था छोटे राज्यों में, तो इसे आप याद रखिएगा। तथा आ, आ, तो हाँ, इतना चीज़ें बस आपको याद रखनी है पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स 2020 के बारे में। तो दोस्तों भारत सरकार के द्वारा जितने भी इम्पोर्टेंट रिपोर्ट्स प्रकाशित की गई थी पिछले एक वर्ष यानी कि 2020-21 में, उसको हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिया है। I hope यह वीडियो आपको फ़ायदा पहुँचाएगा पीटी के एग्जाम में। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.